हेलो दोस्तों, आज
आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ आम की बर्फ़ी की रेसिपी। इसे बनाने के लिए दोस्तों हमें न मावा की ज़रूरत है, न ही कन्डेन्स मिल्क, न ही मिल्क पाउडर। सिर्फ चार चीज़ों से बहुत ही स्वादिष्ट मुंह में घुल जाने वाली हमारी आम की बर्फ़ी बनके तैयार हो जाएगी।
तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं।
आम की बर्फ़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक बाउल में ले लिया है दो कप decicated coconut, यानी कि नारियल का बुरादा, जिसे हम खोपरा भी कहते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे हल्का गर्म दूध। तो यहाँ पे डेढ़ कप दूध डाल देंगे। इससे क्या होगा, ये नारियल जो है अच्छे से फूल जाएगा, जिससे कि हमारी जो बर्फ़ी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो ये हमने यहाँ पे ये दूध को डाल दिया है, इसे हम मिक्स कर देते हैं, यानी कि नारियल के बुरादे को हमने यहाँ पे दूध में सोक कर दिया है। अब इसे हम बीस से पच्चीस मिनट के लिए इस तरह से इसे साइड में रख देते हैं। अब हमने यहाँ पे ये अच्छे पके हुए पीले दो आम लिए हैं। इस तरह का आम उपयोग करेंगे तो आपकी जो बर्फ़ी एकदम परफेक्ट बनेगी, यानी उसमें अच्छा कलर आएगा और स्वाद भी अच्छा आएगा। तो अब इसमें को हम इस तरह से पीसेस में कट कर लेंगे, जिससे कि हम इसकी प्यूरी बना लें। तो इस तरह से इसके पल्प को हम निकाल लेंगे। तो इसी तरह से हम दोनों आम के पल्प को निकाल लेंगे। तो फिर हमने यहाँ पे आम को ऐसे पीसेस में कट कर लिया है, यानी उसके पल्प को निकाल लिया है। अब इसको हम ग्राइंडिंग जार में डाल के इसकी हम प्यूरी बना लेंगे। तो नारियल को दूध में सोक किए हुए पच्चीस मिनट हो गए हैं। ये देखिए नारियल ने दूध को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब चलिए इसे हम कढ़ाई में डालते हैं, इसकी बर्फ़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो कढ़ाई में डाल देंगे हम एक चम्मच ghee. अब इसमें डाल देंगे हम ये नारियल, जिसको कि हमने दूध में सोक करके रखा था। सभी को यहाँ पे हम डाल देंगे और दो मिनट के लिए इसे हम नारियल को इस तरह से इसे भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पे लगातार इस तरह से चलाते हुए दो मिनट के लिए हमें नारियल को इस तरह से भून लेना है। तो दो मिनट के लिए यहाँ पे हमने नारियल को भून लिया। तो अब इसमें हम आम की प्यूरी ऐड कर देंगे और इसे हम नारियल के साथ में मिक्स कर लेंगे। तो पहले इस तरह से इसे मिक्स कर देते हैं, उसके बाद इसमें हम चीनी डाल देंगे। तो अब इसमें हम डाल देंगे थ्री फोर्थ कप चीनी, यानी कि स्वाद के अनुसार यहाँ पे चीनी ऐड कर लें, या फिर जितना आपका आम मीठा हो उस अकॉर्डिंग यहाँ पे चीनी को डाल के इसे मिला लेंगे। तो बस अब इसे लगातार चलाते हुए हमें बस इसे भून लेना है अच्छे से। तो ये देखिए दोस्तों, चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है इसमें, उसने पानी को अपने रिलीज़ कर दिया है। तो अब इसे लगातार ही चलाते हुए हम इसे अच्छे से भून लेंगे बर्फ़ी जमने की कंसिस्टेंसी तक। तो गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई करें और इसे लगातार चलाते हुए हम इसे अच्छे से भूनेंगे। अपनी आम की बर्फ़ी को अच्छा कलर देने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा ये केसरी फूड कलर ऐड कर रही हूँ, जिससे कि जो हमारी बर्फ़ी है देखने में और भी एकदम खूबसूरत लगे।
ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, ऐसे भी आपकी बर्फ़ी का जो कलर है वो अच्छा आएगा। हम आम की बर्फ़ी बना रहे हैं और आम का अपना तो अलग ही स्वाद होता है और खाने में सभी को बहुत ही पसंद होता है, तो इसके स्वाद को हम चेंज नहीं करेंगे, यानी इसमें इलायची पाउडर नहीं डालेंगे। और मैं यहाँ पे इसे बिना ड्राई फ्रूट्स के बना रही हूँ, आप चाहें तो अपनी मनपसंद के ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे इसमें डाल लें। अब इसे लगातार ही चलाते हुए हमें इसे अच्छे से भून लेना है और इसके साथ में ही साइड में हम किसी प्लेट, थाली या फिर इस तरह से बर्फ़ी जमाने वाली ट्रे में इस तरह से थोड़ा सा घी डाल के इसे ग्रीस कर दें, जिससे कि जो हमारी आम की बर्फ़ी अच्छे से सेट हो जाए और निकल जाए। तो ये देखिए दोस्तों, ये अच्छे से जैसे से भूनते जा रही है, थोड़ी ड्राई होते जा रही है। तो हमने यहाँ पे इसे अच्छे से भून लिया है और बर्फ़ी जमाने के लिए हमारी परफेक्ट एंड कंसिस्टेंसी की बनके तैयार हो गई है। तो अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और इस मिक्सचर को हम ग्रीस की हुई ट्रे में निकाल देंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पे इस ट्रे में निकाल लेना है और इसे अच्छे से हम फैला देंगे, जिससे कि हमारी बर्फ़ी अच्छे से सेट हो जाए। और इसे हम रूम टेम्परेचर पे ही अच्छे से ठंडा होने देंगे। चार पाँच घंटे के लिए हम इसे रूम टेम्परेचर पे छोड़ देंगे, जिससे जो हमारी बर्फ़ी है वो अच्छे से सेट हो जाएगी। यदि आपको जल्दी है तो रूम टेम्परेचर पे इसे ठंडा हो जाने के बाद में इसे फ्रिज में डाल दें, तब आपकी बर्फ़ी जो है जल्दी ही सेट हो जाएगी। तो अभी देखिए दोस्तों, हमने ऐसे चार पाँच घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पे छोड़ दिया था, बर्फ़ी हमारी अच्छे से सेट हो गई। तो अभी इसे हम पीसेस में कट कर लेते हैं। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट, एकदम सॉफ्ट हमारी मुंह में घुल जाने वाली बर्फ़ी बनके तैयार है। तो इस तरह से मैं यहाँ पे इसे पीसेस में से कट कर लेती हूँ। तो हमने यहाँ पे इसे पीसेस में कट कर लिया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, एकदम परफेक्ट हमारी ये बर्फ़ी बनके तैयार हुई है। देखिए कितनी आसानी से ये निकल जा रही है। तो ये देखिए बनी है एकदम परफेक्ट। तो बस सभी पीसेस को हम निकाल लेते हैं। तो हमने यहाँ पे सभी बर्फ़ी को निकाल लिया है। ये देखिए एकदम परफेक्ट सॉफ्ट हमारी बर्फ़ी बनके तैयार हो गई है। तो दोस्तों आप भी एक बार इस तरह से एकदम कम सामान में ही आम की बर्फ़ी को ज़रूर से बना के एंजॉय कीजिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है दोस्तों खाने में। यदि आपको मेरी आम की बर्फ़ी की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और साथ में ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली सी नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों आप इस आम की बर्फ़ी को बनाइए और उसके मज़े उठाइए। जल्दी मिलते हैं एक ऐसी ही नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।